जय साथियों, स्वागत है आप सभी लोगों का लाइव सेशन में। मैं आपका भाई एक बार फिर से लाइव आ चुका हूं और साथ ही लाइव आ चुकी है आपकी अपनी फेवरेट रीजनिंग एक्सप्रेस। शाम के छह बज चुके हैं और उम्मीद है कि आप सभी लोग कुशल मंगल होंगे, बढ़िया होंगे और सबके पास सही तरीके से आवाज़ और वीडियो जा रही होगी। जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए कि हाँ सब कुछ ओके है और उसके बाद हम लोग शुरू कर रहे हैं। आज का जो सेशन होगा वो बड़े ही अतरंगी तरीके से चलने वाला है, यानी कि हम लोग एक लाइव टेस्ट टाइप का करने वाले हैं। एक ऐसा पॉइंट, एक ऐसा चैप्टर हम लेकर के आए हैं आप लोगों के बीच में आज प्रैक्टिस कराने के लिए, जो कि आप लोगों के लिए सिरदर्द बना हुआ है। अब ये छात्रों के लिए तो सिरदर्द है ही, लेकिन एग्जामिनर्स का ये फेवरेट टॉपिक होता चला जा रहा है। शायद ही ऐसा कोई एग्जाम हो, अगर मैं बैंक के एग्जाम्स को हटा दूं वहां से, तो शायद ही ऐसा कोई आपको वनडे का पेपर दिखेगा जहां का रीजनिंग का पेपर बनता हो और वहां पे ये टॉपिक ना आता हो। ठीक है, तो उम्मीद है कि आप लोग समझ चुके होंगे कौन से टॉपिक की हम लोग बात कर रहे हैं। थंबनेल पे चीजें मैंने लिखवा दी थी बाकायदे कि सेट एनालॉगी हर एग्जामिनर की पहली पसंद है। तो आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से। जल्दी जल्दी लाइक कर दीजिए वीडियो को और शेयर कर दीजिए और एक बार कमेंट करके बता दीजिए कि yes sir we are ready. मैं आपको बता देता हूं कि क्या रहेगा आज का सीन, कैसे हम लोग करने वाले हैं। तो आज हम लोग लाइव टेस्ट लेंगे एक तरीके से। हर क्वेश्चन पे मैं टाइमर लगाऊंगा आपको 30 सेकंड का, और तुरंत उस टाइमर के खत्म होते ही मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा और आप चेक करके बताएंगे कि कितने लोग सही कर पाए और कितने लोग गलत कर पाए। हर एक क्वेश्चन पे 30 क्वेश्चन है, 30 नंबर का आज का टेस्ट रहने वाला है, लाइव टेस्ट। मजा आएगा आज लाइव टेस्ट करने में, ठीक है। लाइव टेस्ट है तो मजा आने वाला है। चलिए जी हाँ, जितने भी क्वेश्चंस हैं सारे के सारे क्वेश्चंस आपके एकदम अपडेटेड हैं, लेटेस्ट हैं, ठीक है। चलिए तो शुरुआत करते हैं आज के सेशन की दोस्तों। ये रहा पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे और टाइमर के साथ रहेगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 1, मैं बोर्ड से हट रहा हूं, टाइमर ऑन है, शुरू हो जाएगी।
चलिए दोस्तों, ये हो चुका है हम लोगों का, चेक करना है कैसे कर सकते हैं, क्या क्या लॉजिक्स हम और आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, यही आपको देखना होगा। सबसे पहली बात यह है कि सर हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे यूनिट प्लेस है फोर, यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे नाइन है। अगर ANKIT SIR आप इसमें से नाइन में से अगर आप थ्री को घटा देते हैं यानी माइनस कर देते हैं, या थ्री में से नाइन को माइनस कर देते हैं, तो कुछ ना कुछ तो वैल्यू मिलेगी। हम लोगों ने सोचा कि क्यों ना हम लोग 43 में से 19 को सब्ट्रैक्ट कर दें, कितना आएगा, 13 में से 9 माइनस करेंगे तो 4 आएगा और यहाँ बचा 3, 3 में से 1 माइनस करेंगे तो 2 आएगा, 24। क्या सर 24 से 264 को काटा जा सकता है? क्या ये 24 से कटने के योग्य है? तो बिल्कुल आप देख पा रहे होंगे कि 24 एकम 24, ठीक है, 2 4 24 एकम 24, यानी 24 का जो 11 गुना बनेगा वो 264 बनने वाला है। यानी आप कह सकते हैं दोस्त कि हमने अपने दूसरे वाले नंबर में से तीसरे वाले नंबर को सब्ट्रैक्ट कर दिया है और जो भी वैल्यू आई है उसी का 11 गुना कर देने पे हमें हमारा पहला नंबर मिल जा रहा है। अगर ये बात सही है सर तो आइए चेक करते हैं कि ऐसा बाकी के कौन से वाले ऑप्शन में हो रहा है। ठीक, एक बात तो कंफर्म हो गई भैया कि जो भी आंसर आएगा हमको यूनिट प्लेस पे क्या चाहिए होगा। सर यूनिट प्लेस पे हमें यूनिट प्लेस का मल्टीप्लाई इस 11 के यूनिट प्लेस 1 से करना है। अब देखिए जरा, 9 में से 3 जाएगा, कितना बचेगा, 6, और उस 6 का जब मल्टीप्लाई मैं 1 से करूंगा तो यूनिट प्लेस पे क्या मिलेगा हमको, 6 मिलेगा। ये देखिए 3 में से 2 माइनस करेंगे तो 1 आएगा, 1 का मल्टीप्लाई 1 में करेंगे तो क्या मिलेगा, 1 मिलेगा। 9 में से 9 जाएगा 0, 0 का मल्टीप्लाई 1 में करेंगे 0, 0 में से 9 गया 1, 1 का 1 में मल्टीप्लाई किया तो 11। लेकिन भैया अगर यूनिट प्लेस हमारा फेल भी हो जा रहा है तब भी हमें तो ये चेक करना पड़ेगा ना कि कौन से वाले का 11 गुना आंसर बन रहा है। ठीक है, आइए चलिए शुरुआत करते हैं, फटाफट से इसको चेक करके आंसर कर लेते हैं। सर 9 में से 3 गया 6 और 3 में से 2 गया 1, 16 का अगर 11 गुना करते हैं तो 16 एकम 16, 16 एकम 16 और 1 17। पहला ऑप्शन आप सभी का आंसर हो जाएगा। कितने लोगों का कमेंट करके जल्दी से बता दीजिएगा कि सर मेरा पहला आंसर आया था। ठीक है, welcome Kanishka, welcome everyone. Video पे लाइक वाली बटन जरूर दबा दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए क्वेश्चन नंबर 2, टाइमर ऑन है, स्टार्ट हो जाइए।
आइए देखते हैं इस क्वेश्चन का क्या तरीका हो सकता है। अगर जो तरीका मैंने आपको सिखाया है, ये सारे तरीकों में से अगर हम इस अपने तुरंत वाले तरीके को यूज कर लें तो चौवन में से जरा 25 को घटाइए, कितना प्राप्त होता है? सर चौवन में से अगर हम 25 को घटाते हैं तो 14 में से 5 गया 9 और 4 में से 2 गया 2, 29 मिलेगा। क्या मैं 9 का कोई भी ऐसा टेबल पढ़ सकता हूं जिससे कि यूनिट प्लेस पे 1 मिल सके? क्या मैं इस 9 के टेबल को पढ़ करके इस यूनिट प्लेस के 1 को प्राप्त कर सकता हूं? तो जी हां। कैसे सर? 9 बार में गुणा करके देखिए। अब ये कंफर्म नहीं होगा कि इससे आपका आंसर आ ही जाएगा, लेकिन एक ये जरूर आपके पास गेस वर्क चला जाता है, एक दिमाग में आपके कसरत हो जाती है, एक्सरसाइज हो जाता है कि हाँ अगर हमारे पास यूनिट प्लेस पे 9 रखा हुआ और अगर हम 9 से ही मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें 261 का एक मिल सकता है, ठीक है। और आपने ये अप्रोच जब यूज किया होगा तो आपको 9 से मल्टीप्लाई करने को कहा गया होगा। नाइन नाइन जा एट्टी वन, कैरी लगा 8 का, नाइन टू जा एटीन और प्लस एट किया तो 261। यानी आपने क्या किया, बिल्कुल करेक्ट पॉइंट आपने पकड़ा हुआ है कि आपने चौवन यानी नंबर 2 में से आपने नंबर 1 को सब्ट्रैक्ट किया है और उसी का 9 गुना आपने कर दिया तो क्या मिल गया, पहला वाला नंबर मिल गया है। अब आप समझिए कि ये जो लॉजिक्स मैं समझ समझ यहाँ पे लिखते चले जा रहा हूं, यही वो लॉजिक्स हैं जो आपको आपके एग्जाम में फिल्टर करने में मदद करेगा। ढेर सारे लॉजिक्स होंगे, सामने क्वेश्चन आएगा, ढेर सारे प्रैक्टिस करा दूंगा आपको, आप उन्हीं में से फिल्टर करके किसी न किसी एक से आप आंसर कर पाने में सक्षम हो जाएंगे, ये वादा है आपसे, ठीक है। आइए, आपने क्या बोला सर, हमें इन दोनों का पहले तो गैप निकालना है। 80 और 56 का गैप कितने का होगा बाबू, 56 और 4 60 यानी 24 का, ठीक। 80 माइनस छप्पन करेंगे तो क्या मिलेगा, 24। सत्तासी में से उनहत्तर यानी 69 माइनस करेंगे तो 17 में से 9 गया, कितना बचेगा सर, 8, और यहां बचा 7 में से 6 गया 1, ठीक है। यहां आ जाइए सर, 7 में से 5 गया 2 और 6 में से 4 गया 2, 22 आएगा। यहां 82 में से 50 घटाएंगे तो कितना आएगा, 32 आएगा, ठीक है। सर जो भी ये डिफरेंस आप निकाल के ले आ रहे हैं दूसरे और तीसरे नंबर का, 80 और 56 का, 87 उनहत्तर का, 67 45 का और 82 50 का, इन्हीं का आपस में गुणा कर देना है किससे, 9 से। इसी का गुना किससे करवा देना है आपको, 9 से गुणा करवा देना है दोस्तों, ठीक। अब चलिए चलते हैं सर, अगर हम 9 चौके 36 करेंगे तो हमें इकाई के स्थान पे 6 मिलेगा यूनिट प्लेस पे। अगर हम 9 का गुना 8 में करेंगे तो हमें इकाई के स्थान पे 2 मिलेगा। अगर हम 9 का गुना यहाँ 2 में करते हैं तो इकाई के स्थान पे 8 मिलेगा, और 9 का गुना 2 में करते हैं तो यहाँ भी इकाई के स्थान पे 8 मिलेगा, लेकिन यहाँ तो मिला नहीं है तो चलो कम से कम एक ऑप्शन तो हमारा खत्म हो ही गया है, ठीक है दोस्तों। बताइए अब चलते हैं आगे। अगर हम इसको गुना करें तो 9 चौके 36 हासिल लगे 3, 9 दूनी 18 और 3 21 हो जाएगा 216। अगर हम यहां करेंगे तो 18 नवा होता है दोस्तों 172। अगर हम इसको करें तो 9 दूनी 18 हासिल लगाए 1, 9 दूनी 18 और 1 19, यानी एक सौ अंठानवे, एक सौ अंठानवे, ठीक है। 9 दूनी 18 8 हासिल लगा 1 और 9 दूनी 18 और 1 19, ठीक है। 9 दूनी 18 8 हासिल लगा 1 और 9 तिया 27 और 1 28, ठीक है, 288। यानी हम लोगों ने कुछ तो यहाँ पे एरर किया है। 10 में से 6 गया 4, 7 में से 5 गया 2, 7 में से 9 गया, आ देखो यहाँ पे 17 में से 9 गया, सही तो किया है ना।
सही है, सात में से पाँच गया दो, छः में से चार गया दो, दो में से जीरो और आठ में से पाँच गया तीन, ठीक है। नौ चौके छत्तीस, हासिल लगा तीन, नौ दूनी अट्ठारह और तीन इक्कीस, नौ आठ बहत्तर और नौ एकम नौ और सात, अरे देखो यही तो गलती, यहाँ पे एक सौ बासठ होना चाहिए था, एक सौ बासठ होना चाहिए था ये वाला, ठीक है। आगे नौ दूनी अट्ठारह, आठ हासिल लगा एक, नौ दूनी अट्ठारह और एक उन्नीस, यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे कुछ तो हम लोगों से एरर हुआ, देखो क्या गलती कर रहे हैं हम लोग। चौवन माइनस पाँच, पैंतालीस में से पाँच जाएगा कितना बचेगा तीस, और तीस का नौ गुना दो सौ सत्तर। देखो ये तो सही है कि हम लोग पैंतालीस यानी दूसरे वाले में से तीसरे वाले को घटा रहे हैं तो थर्टी आ रहा है, थर्टी का नाइन टाइम्स करेंगे तो मुझे दो सौ सत्तर मिल जाएगा। लेकिन यहाँ टाइपिंग को लेकर के कोई दिक्कत हुई है क्या? टाइपिंग को लेकर के दिक्कत हो रही है क्या? एक सौ बयासी, दो सौ अंठानवे, सड़सठ, ऑप्शन में कोई प्रॉब्लम है? मुझे भी लग रहा है कि दो सौ अंठानवे नहीं है, वो एक सौ अंठानवे होना चाहिए, और तो कोई दिक्कत मेरे हिसाब से नहीं है, ठीक है। दो सौ अंठानवे नहीं, यहाँ एक सौ अंठानवे होना चाहिए, सही बात है, यहाँ एक सौ अंठानवे होना चाहिए, सी ऑप्शन में दिक्कत है, ठीक है। तो यहाँ से एक सौ अंठानवे होगा, सी ऑप्शन सही है हम लोगों का, बाकी कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है। चलिए खैर वो तो मान लीजिए हम लोगों के साइड से टाइपिंग का एरर और कोई इशू नहीं है, लेकिन यहाँ तक की बातें किसकी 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 सही थी, किसका किसका एक सौ अंठानवे आ गया था, कितने लोगों ने इसको पकड़ लिया था, मैं देख पा रहा हूँ। रिश्का ने कहा है, राधे राधे ने कहा है, विशाल ने कहा है, प्रिंस भी बोल रहे हैं, रंजीत का भी यही कहना है, सुपर बॉय भी कहना है, बहुत बढ़िया, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, अमरेंद्र ने भी सही कहा है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। इसका मतलब है कि आप लोगों ने पॉइंट को पकड़ लिया। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, और तीस सेकंड आप लोगों के लिए तैयार हो गए हैं। चलिए बताइए तीस सेकंड के अंदर इसको एक बार ट्राई करिए, कोशिश करिए। साथ ही साथ ये ध्यान रखिएगा दोस्तों, चौबीस तारीख को यानी चौबीस अप्रैल को, ठीक है, हम लोग डाइस डाइस का, ठीक है, डाइस का एक मॉक टेस्ट होने वाला है, डाइस का मॉक टेस्ट होगा और मॉक टेस्ट का सॉल्यूशन यहीं पे शाम को छह बजे मैं करा दूंगा, ठीक है। और सॉल्यूशन कब होगा सर? छह बजे हो जाएगा, ठीक है। कहां पे? अपने SSC Climax वाले चैनल पे। एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात सॉल्व करते करते ध्यान रखिएगा, दूसरी बात क्या है, कल से क्या होने वाला है, तो मैंने देखा है कई सारे बच्चों को डाइस के कॉन्सेप्ट्स में दिक्कत आ रही है, तो कल से, ठीक है ना, कल से हम लोग शाम को, कल से शाम छह बजे से, जैसा कि आप जानते हो कि बीच बीच में मैं कॉन्सेप्ट क्लास भी आपको समझा रहा हूं, दे रहा हूं, ठीक है, तो हम लोग कल से डाइस की कॉन्सेप्ट क्लास स्टार्ट करेंगे। जो बच्चे पढ़े हुए हैं वो बच्चे लाइव आकर के और अपना रिवीजन करेंगे, और देखेंगे कि क्या कुछ उनसे मिस हो रहा है, क्या कुछ उन्होंने छोड़ दिया है। ठीक है, कॉन्सेप्ट क्लास लाइव चलेगी। ठीक है, कल से हम लोगों की डाइस की कॉन्सेप्ट क्लास लाइव चलेगी शाम को छह बजे से। ठीक है, डाइस और कॉन्सेप्ट हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए आइए बात करते हैं अब अपने क्वेश्चंस की। दोस्तों इस क्वेश्चन में क्या है, क्या पैटर्न यूज कर रहा है, तो फटाफट से आइए चेक कर लेते हैं क्या है पैटर्न। भाई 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 आइए, कह रहा है सर फोर है, एट है, टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स है। क्या कर सकते हैं, आठ और चार बारह, नौ और दो ग्यारह, नौ दूनी अट्ठारह। अच्छा ये देखिए, अगर हम नौ दूनी अट्ठारह कर देते हैं तो अट्ठारह आठ एक सौ चौवालीस होता है ना। हाँ बिल्कुल सही बात है। यानी अगर मैं दो का नौ गुना कर दूंगा तो अट्ठारह आएगा और अट्ठारह का आठ गुना कर दूंगा तो एक सौ चौवालीस आएगा। ये मुझे हिंट दे रहा है कि मैं चार का आठ गुना कर दूंगा तो बत्तीस आएगा और बत्तीस का आठ गुना करूंगा तो आठ दूनी सोलह और आठ तीन चौबीस और एक पच्चीस आ जाएगा। यानी एक चीज तो कंफर्म हो गई भैया। क्या कंफर्म हो गई बाबू? एक चीज तो कंफर्म हो गई कि पहले वाले नंबर का आप दूसरे वाले नंबर में मल्टीप्लाई करिए और इनके प्रोडक्ट का जो आठ गुना होगा वही मिल जाएगा हमको तीसरा नंबर। पहले और दूसरे का आपस में गुणा कर दिया गया है और उसी का आठ गुना क्या मिल रहा है हमको, तीसरा नंबर मिल रहा है। तो आइए चेक करते हैं। यहां पे अगर हम इसका गुणा कर देंगे तो तीन सात इक्कीस और इक्कीस का आठ गुना आठ इक्कन आठ, आठ दूनी सोलह, ठीक है, एक सौ बासठ के बराबर तो नहीं मिल रहा है भाई साहब, तो पहला आंसर तो नहीं हो पाएगा। आठ पांचे चालीस, अगर आठ पांचे चालीस देखें तो चालीस का आठ गुना तीन सौ बीस होता है, तो सर ये भी हमें आंसर नहीं दे पा रहा है, ये बात भी गलत हो जाएगी। छह का नौ गुना चौवन होता है, तो चौवन का अगर आठ गुना करेंगे बाबू तो आठ चौक के बत्तीस, हासिल लगे तीन, आठ पांचे चालीस और तीन तैंतालीस, चार सौ बत्तीस बिल्कुल मिल गया सी ऑप्शन। क्या आप लोगों का भी सी ऑप्शन आ रहा है? चेक करते चलिएगा कितना सही और कितना गलत हो रहा है। अनारकली हमारी नई स्टूडेंट है, आइए अनारकली आइए, पेपर की डेट आ जाए उसके पहले अनारकली पढ़ लीजिए, ठीक है बाबू। चलिए सभी लोगों का स्वागत है। वीडियो पे लाइक वाली बटन लोगों ने नहीं दबाया है, ठीक है। अच्छा ये जितने भी तीस क्वेश्चन आज मैं करा रहा हूं, कल इसकी कॉपी आपसे चेक की जाएगी, तो अपने कॉपी में अच्छे तरीके से अभी लिख लीजिए ताकि बाद में लिखने की नौबत ना आए, ठीक है। अगर आप हमारे साथ चलने का वादा कर रहे हैं तो आपको थोड़ा तो मेहनत मेरे साथ करना ही पड़ेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चार, चलिए सर हम देख पा रहे हैं कि अगर हम छह का नौ गुना करें तो छह नवा कितना हो जाएगा, छह नवा हो जाएगा चौवन, चौवन हो जाएगा चौवन।
ठीक है, चौवन, चौवन का अगर हम छह गुना कर देते हैं दोस्त, चौवन का अगर हम छह गुना कर देते हैं, ठीक है, तो पचास गुना तो तीन सौ हो जाएगा और चार गुना चौबीस यानी तीन सौ चौबीस तो सीधा सीधा यहां हो सकता है, ठीक है। यानी ये पैटर्न देखिए बनता हुआ दिख रहा है हमें। फिर हम पहले वाले नंबर का दूसरे वाले नंबर में गुणा कर दें और जो भी आएगा उसका छह गुना निकाल ले तो आठ पांच चालीस का छह गुना कितना हो जाता है, दो सौ चालीस। यानी जो लॉजिक निकल करके आया हो, क्या निकल करके आया, जो अभी अभी सिखाया आपको, पहले और दूसरे का मल्टीप्लाई कर दीजिए और उसका छह गुना निकाल लीजिए, क्या मिल जाएगा आपको, तीसरा नंबर मिल जाएगा यहाँ पे, ठीक। आइए तो सर अगर हम देखें तो पहला नंबर है दस, दस का दूसरे वाले नंबर छह में गुणा करिए, जो भी मिलेगा उसी का छह गुना निकाल दीजिए, दस छह के साठ और साठ का छह गुना कितना हो जाएगा, तीन सौ साठ हो जाएगा, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक। नोट कर लीजिए इसको। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन बताइए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, और टाइम निकाल निकाल के थोड़ा सा शेयर कर दिया करो बाबू, ठीक है। कोशिश करना है कि अधिकतम क्वेश्चंस के आंसर सही ही आए आपके, अपने आप को थोड़ा सा प्रेशर में डालिएगा। वाह भाई वाह, वेदांत भी आज लाइव है, Rajnikant, Kanak, Sunday, Alka, Ranbir, Akanksha, Preeti, Sablu, Prince, Radhe Radhe, Rishika, game over, Vishal, legends nature, क्या बात है। अमरेंद्र राणा भी हैं, अमरेंद्र बाहुबली, अंकित राज बिंद मिर्जापुर एसएससी भी हम लोगों के साथ है, नीरू भी हैं, शिवम भी हैं, क्या बात है आज, क्या बात है। चलिए आइए दोस्तों, इसका इसका हिसाब किताब तो कुछ तो करना पड़ेगा। मैं जानता हूं एक बात कि अगर ये छह है और ये नौ है तो इसको जोड़ने पे मुझे यूनिट के प्लेस पे पांच मिलेगा और वो पांच इस जीरो के लिए काफी होगा। तो अगर मैं सोलह और उन्नीस को जोड़ देता हूं तो कितना मिल जाता है सर, उन्नीस और छह पच्चीस और दस पैंतीस मिल जाएगा आपको। क्या मिलेगा, पैंतीस। और अगर उसी पैंतीस का मैं दस गुना कर दूं, उसी पैंतीस का मैं दस गुना कर दूं तो कितना मिल जाएगा, तीन सौ पचास। सत्रह और चौदह को ऐसे ही जोड़ लीजिए, तो हम पहले और तीसरे नंबर को जोड़ रहे हैं, सत्रह और चार इक्कीस दस इकतीस, इकतीस का अगर दस गुना कर दूंगा तो बीच वाला नंबर मिल जाएगा तीन सौ दस, तीन सौ पचास। यानी आपने क्या किया है कि सर पहला और प्लस तीसरा कर दिया, पहले और तीसरे को आपस में जोड़ा है, ठीक, और इसी का दस गुना कर दिया तो क्या मिल गया है आपको, बीच वाला यानी दूसरा नंबर मिल गया। ये पैटर्न्स ध्यान में आपको रखने पड़ेंगे। आप बार बार देखिए कि क्या किया जा रहा है, पहला दूसरा दूसरा तीसरा पहला तीसरा, इन्हीं का आपस में कोई ना कोई रूल चल रहा है। अब देखिए बाबू, सात और दो नौ, नौ का अगर हम करें तो सत्रह और दो कितना हो जाएगा, उन्नीस और दस उनतीस, उनतीस का दस गुना दो सौ नब्बे होगा, उन्नीस और दो इक्कीस और दस इकतीस, इकतीस का दस गुना तीन सौ दस होगा, उन्नीस और सात छब्बीस और दस छत्तीस का दस गुना तीन सौ साठ होगा, उन्नीस और तेरह बत्तीस, बत्तीस का दस गुना तीन सौ बीस होगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर डी है। सभी लोगों का आंसर डी आया होगा, ये उम्मीद है मुझे, और बिल्कुल सही बात है, दिख भी रहा है कि सभी लोगों का आंसर डी है, ठीक है। चलिए इसको अपने फेयर कॉपी पे ही नोट करते हुए चलिएगा ताकि दोबारा वर्क ना करना पड़े, ठीक है। ये मैं इस तरीके से करके आप लोगों को सेट एनालॉगी ठीक है, सेट एनालॉगी तो ये हो गई आपकी लेटेस्ट एकदम है आपका 2023 का लेटेस्ट है ये क्वेश्चन आपका। इसके साथ साथ मैं आपको एनालॉगी के बाकी जो पैटर्न्स हैं, चाहे वो वर्ड का हो, चाहे वो आपके लेटर का हो, चाहे वो आपके नंबर का हो, ये पूरा का पूरा लेटेस्ट पैटर्न की मैं आपको ऑनलाइन इसी चैनल पे, ठीक है, प्रिपरेशन करा दूंगा, ताकि आप रेल सेंट्रल एग्जाम्स देने जाएं तो आपके पास पूरा कंटेंट हो। साथ ही साथ क्लासिफिकेशन वापस आ चुका है, क्लासिफिकेशन वापस आ चुका है, तो क्लासिफिकेशन भी आपको कराऊंगा, ठीक है। साथ ही साथ आपको सीरीज भी कराऊंगा, लेटर सीरीज या नंबर सीरीज, दोनों की दोनों सीरीज भी आपको यहां पे देखने को मिलेंगी जो बिल्कुल लेटेस्ट होंगी, ठीक है। और उसके बाद जो आप बॉक्स वाला मिसिंग नंबर आप लोग कह रहे हो, मिसिंग नंबर भी आपको यहीं करा दूंगा, मिसिंग नंबर, स्पेस विजुअलाइजेशन, ठीक है। ये डिब्बे वाले सवाल जो है मॉक टेस्ट में जो कल आए हुए थे, ये क्वेश्चंस भी आपको इसी सेशन में कराऊंगा। तो शाम छह बजे रीजनिंग एक्सप्रेस का टाइमिंग नोट कर लीजिए, ट्रेन छोड़िएगा मत, ठीक है, क्योंकि भाई अपने पास तो मोदी जी का सपोर्ट सिस्टम भी नहीं है, ठीक है, तो अपन कहां से इसका भरवाएंगे, इंजन उंजन का ख्याल कौन रखेगा। आ गया आंसर सर, नोट्स में डायरेक्ट आंसर लिखे हैं, ठीक है, आप लॉजिक्स लिख लीजिए, बस उतना ही पर्याप्त होगा। चले भैया आगे चलिए आइए सर, यहां पे हम देख पा रहे हैं, क्या देख पा रहे हो भाई, क्या देख पा रहे हो? हाँ, हम देख पा रहे हैं सर कि आठ पांच चालीस और चालीस का सात गुना दो सौ अस्सी होता है। आठ पांच चालीस और इस चालीस का सात गुना कितना हो जाएगा, दो सौ अस्सी हो जाएगा बाबू। अगर हम लोग सही सोच रहे हैं तो ग्यारह का चार गुना चौवालीस और चौवालीस का सात गुना, तो सर सात चौक अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस और दो तीस, तीन सौ आठ, बिल्कुल सही है। यानी हम लोगों ने सर पहले वाले का गुना कर दिया है तीसरे वाले में, और जो भी हमें मटेरियल मिल रहा है उसी का सात गुना कर देने पे हमें दूसरा वाला नंबर मिल रहा है। चलो शुरू हो जाओ। छह नवा चौवन, चौवन का सात गुना, पहले वाले ऑप्शन के हिसाब से नौ का और छह का गुना करिए, छह नवा चौवन, चौवन का सात गुना, नौ पांचे पैंतालीस, पैंतालीस का सात गुना, तेरह सात है ना, तेरह सात इक्यानवे, इक्यानवे का सात गुना, ठीक है, और ग्यारह पांचे पचपन, पचपन का सात गुना। मुझे बताने में बिल्कुल भी हिचक नहीं हो रही है कि ये तुरंत आप पकड़ लिए होंगे। सात एकम सात, सात नवा तिरसठ, छह सौ सैंतीस, सी ऑप्शन आपके इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बन जाएगा। एक भी क्वेश्चन मेरे मन से नहीं है, तो ये सारे के सारे क्वेश्चन आपके 2023 के, ठीक है, सेंट्रल एग्जाम्स के हैं। सेंट्रल एग्जाम्स के पेपर को बहुत ही अच्छे तरीके से एनालाइज किया गया है और उसको लेकर के आपके अगले एक दो महीने की पूरी प्लानिंग मेरी रेडी हो चुकी है। बस आप साथ मत छोड़िएगा तो मजा आ जाएगा, ठीक है। विशाल भाई ने क्या गजब ही लिख दिया, क्या ही लिख दिया, वाह शानदार लिख दिया। समंदर को सुख के नहरिया नहीं होने देंगे, लगाएंगे क्रीम, लपेटेंगे गमछा, खुद को करिया नहीं होने देंगे, आज से हम भी डेली लाइव आएंगे सर। क्या बात है विशाल।
विशाल हैं, वेदांत हैं, ऋषिका हैं, सूर्य सुपर बॉय हैं, रजनीकांत हैं, ठीक है, और भी बाकी बच्चे हैं जिनको, जिनसे मतलब मेरा रेगुलर का ऑफलाइन में मिलना जुलना है, ठीक है। आप बच्चे सच में यकीन मानो, मैं बहुत फक्र फील करता हूं आप लोगों के ऊपर, और मुझे पूरा यकीन है कि जब भी आप एग्जाम में बैठोगे बहुत जल्द आपके रिजल्ट्स आने वाले हैं, बहुत पॉजिटिव रिजल्ट्स आने वाले हैं। बस मेक श्योर कि प्रैक्टिस की मतलब आपकी जो एक सीरीज चल रही है ना, वो आप मत तोड़ना, आप मत करना मेरे साथ प्रैक्टिस अगर आपको अच्छा नहीं लगेगा तो, लेकिन प्रैक्टिस करते रहना, प्रैक्टिस छोड़ना मत, ठीक है। मैं आपसे कह रहा हूं अपने ऊपर विश्वास रखना, बहुत जल्द आप लोगों का रिजल्ट आने वाला। मैं उन बच्चों से मैं बोल रहा हूं जो ऑफलाइन से मैं जिनसे रेगुलर रूबरू हो रहा हूं, जिनसे भी मैं रेगुलर मिल रहा हूं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। बाकी कोई गलत ना लेना सर हमसे तो मिले ही नहीं, हमसे तो बताया नहीं आप। चलिए यहां देखिए सर, ये तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन दिख रहा है। कैसे सिंपल दिख रहा है सर? हमें दिख रहा है कि 40 और 10 को माइनस कर दीजिए तो 40 में से 10 गया 30, और 30 का 5 गुना होता है 150। पैंसठ में से 35 माइनस कर दीजिए और 35 माइनस किया तो कितना मिल गया हमको 30, और 30 का अगर हम 5 गुना कर दे तो कितना मिल गया 150। यानी कि सर पहले दूसरे का डिफरेंस 70 का और 30 का अंतर कितने का सर 40 का, 40 पांचे 200, 75 और 40 का अंतर कितने का सर 35 का, 35 पांचे सर 35 का 5 गुना कितना होगा तो 35 का 10 गुना 350, और 350 का आधा कर दोगे तो 175 आता है, ठीक है, 175 आता है, तो ये नहीं होगा। आगे चलिए, आगे चलिए, आगे चलिए, 55 और 10 अंतर बताइए 45, 45 का 5 गुना सर 450 का आधा कर लो 225 आएगा सर, यही आंसर है सी ऑप्शन। पैटर्न क्या है? पैटर्न है हमारा वन माइनस टू का 5 गुना क्या दे देगा हमें, दे देगा नंबर 3। क्या दे देगा हमें, दे देगा नंबर 3। क्या दे देगा हमें, दे देगा नंबर 3। प्रिंस आपका भी नाम लिया था भाई, हो सकता हो छूट गया होगा, लेजेंड्स नेचर। अरे भैया ऐसे ना करो, हमको मालूम था कि अभी जो है कहर बरपाएंगे सब कमेंट सेक्शन में हमारे, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये देखिए टाइमर ऑन है, बताइए 10 और 5। आइए अब आपके साथ शुरुआत करते हैं, हम लोग साथ में करते हैं। सर 10 पांचे पंद्रह, दस पांचे पंद्रह, वाह भाई क्या क्या गजब की गणित लगाता हूं मैं। दस पांचे पैंतालीस और ये हो जाएगा, ठीक है। देखो भैया अगर हम लोग 10 और 5 को जोड़ दें, ठीक है, तो सर 15 तो हो जाएगा, 15 का 3 गुना 45 भी मिल जाएगा, लेकिन 8 5 13 और 13 का 5 गुना आपको 360 नहीं मिलेगा। यानी कि आपको प्लस करने की बजाय अगर आप गुना कर देते हैं तो 10 पांचे 50 हो जाएगा और इसी 50 का 9 गुना कर देंगे तो 450 मिल जाएगा, ठीक। आगे चलिए सर, अगर हम 8 का गुना कर देते हैं 5 में तो 8 पांचे 40 और 40 का 9 गुना करेंगे तो 360 मिल जाएगा। जी हाँ बिल्कुल मिल जाएगा। इसका मतलब यह है कि मुझे पहले और तीसरे नंबर का गुणा करना है और जो भी आएगा उसी का मुझे 5 गुना कर दे, 9 गुना कर देना है, ठीक है। तो चलिए, तो 7 और 3 का मल्टीप्लाई किया तो 7 तिया इक्कीस, इक्कीस का 9 गुना कितना हो जाएगा, 9 एकम 9, 9 दूनी अट्ठारह, एक सौ नवासी। सर ये तो पहला ही ऑप्शन है, तो ये आंसर तो तुरंत आपको मिल गया होगा, बाएं हाथ से अगर सॉल्व किए होंगे तो वहीं से मिल गया होगा, ठीक है रंजीत भाई।
ठीक है, अरे भाई दिल पे ना लो यार, दिल बचा के रखो। प्रीति, मैंने पहले ही कहा था कि ऑफलाइन के उन बच्चों की मैं बात कर रहा हूं जिनसे मैं रेगुलर जुड़ रहा हूं और जो लोग इस समय कमेंट सेक्शन में आए हुए हैं, ठीक है। मैंने ऑनलाइन वाले बच्चों की बिल्कुल बात नहीं की। विशाल को मैं इतने सालों से जानता हूं, विशाल लगातार एग्जाम पे एग्जाम क्रैक कर रहे हैं। चलिए यहां आ जाइए सर, 14 और 19। अब 14 और 19 को अगर मैं गुना कर दूंगा तो ये 1000 के आसपास की वैल्यू आ जाएगी। क्यों? क्योंकि 19 का 10 गुना तो हो जाएगा 190 और 190 और 4 हो जाएगा 76, यानी तकरीबन 200 के आसपास की वैल्यू जाएगी। तो हम क्यों करें ऐसा? गुना करने के बजाय अंकित भैया अगर हम 14 और 19 को जोड़ने का प्रयास करें तो क्या मिल सकता है सर? 14 और 19 जोड़ोगे तो 19 और 4 23 और 10 33 हो जाएगा। और अगर 33 में हम इस 3 को देखें तो इस 3 में अगर हम 7 का गुना कर देते हैं तो हमें यूनिट प्लेस पे 1 मिलने की संभावना है। तो 7 तिया 21, एक मिलने की संभावना थी। सात तिया इक्कीस हासिल लगा दो, सात तिया इक्कीस और दो कितना हो जाएगा 23, यानी 231। यानी मैं पहले नंबर को और तीसरे नंबर को अगर जोड़ लेता हूं, अगर मैं पहले नंबर को और तीसरे नंबर को जोड़ लेता हूं तो इसी का 7 गुना करने पे मुझे क्या मिल जाएगा, दूसरा वाला नंबर मिल जाएगा, दूसरा वाला नंबर मिल जाएगा। ठीक है बाबू, ठीक है। आग लगी है सर, मेरा पूरा गेहूं जल गया। अरे अगर आप सही बोल रही हैं तो ये बहुत दुखद खबर है, और अगर आप मजाक कर रही हैं तो बहुत गंदा मजाक है ये। चलिए 13 और 17 का सर, 17 और 3, 20 और 10 30। 30 का अगर मैं आपसे 7 गुना कह दूंगा तो कितना निकल जाएगा? 13 और 17 जोड़िए, 13 और 17 कितना हो जाएगा? 17 और 3 20 और 10 30। 30 का कितना निकालना है? 7 गुना। 7 गुना कर देंगे 30 का तो क्या आ जाएगा? 210। पहला ही ऑप्शन सही है। ये सेंट्रल एग्जाम का पेपर है, आपके सीजीएल टाइप्स के लेवल का पेपर है ये आपका, ये मान के चलिएगा, ठीक है। चलिए आगे चलिए, आगे आगे, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, इसमें क्या कर सकते हैं? 360, 360। और यहां जैसे ही नजर पड़ेगी, मैं कह रहा हूं कि नंबर्स के साथ दोस्ती बढ़ाइए, संख्याओं के साथ अपनी दोस्ती बढ़ाइए, ठीक है। इधर उधर के दोस्ती करने से बजाय है कि आप मोहब्बत करना है तो संख्याओं से करो मोहब्बत भाई, ये आपको कुछ रिटर्न में अच्छा खासा आपको सक्सेसफुल बना करके छोड़ेंगे, वरना बाकी लोग ऐसे ही छोड़ेंगे, ठीक है। तो अगर आप संख्याओं से प्यार करते हो, नंबर से प्यार करते हो, तो ये आपको सफल बना के छोड़ेंगे। किसी और से प्यार कर लोगे तो वो आपको विल्ला बना के छोड़ देंगे। तो इससे बढ़िया है कि भैया प्यार मोहब्बत से दूर हो जाओ। 65 और 25 का डिफरेंस मुझे बता दो कितने का आ रहा है सर? 40 का आ रहा है। और उसी 40 में जब मैंने 9 से गुणा कर दिया तो क्या मिल गया मुझे? 360, ठीक। अच्छा 40 और 20 का अंतर बता दो जल्दी से, कितने का आ गया सर? 24 का। 24 का 9 गुना कर दिया तो 9 चौके 36, 9 दूनी 18 और 3 21 आ गया। यानी कि दूसरा माइनस तीसरा, दूसरा माइनस तीसरा कर दीजिए और इसी का 9 गुना कर देंगे तो आपको पहला मिल जाएगा, ठीक। चलिए भाई लोग, 35 में से 17 घटा के 9 गुना कर लीजिए, 35 में से 13 घटा के 9 गुना कर लीजिए, 66 में से 30 घटा के 9 गुना कर लीजिए और 19 में से 9 घटा के 9 गुना कर लीजिए। अब बाबू 19 में से 9 घटाऊंगा 10, 10 का 9 गुना 80 नहीं होता है, छाछठ में से तीस घटाऊंगा छत्तीस, और छत्तीस में छह का नौ में गुना करूंगा तो चौवन यानी चार आएगा। इकाई स्थान पे ये नौ लिखा है, गलत है। पैंतीस में से तेरह जाएगा तो कितना बचेगा हमारे पास, बाईस बचेगा, और इस बाईस का अगर मैं नौ गुना देखूंगा तो मुझे कितना मिल जाएगा बाबू, एक सौ अंठानवे मिलेगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों का सी आना चाहिए था, कितना आया हुआ जरूर बताइएगा, ठीक है। और हम लोगों के साथ देखिए, हम लोगों के रिस्पेक्टेड हमारे बड़े भाई राजीव सर भी जुड़े हुए हैं, मैथ्स के अपने आप में बादशाह हैं, ठीक है। जबरदस्त कंटेंट, एकदम सधे हुए अंदाज में पढ़ाने की जो शैली है, ठीक है, हर बच्चे को पसंद आती है। और यही रीजन है कि जो भी बच्चा मैथमेटिक्स में अपने आप को वीक समझता है, ठीक है, राजीव सर की क्लास में जाते ही आराम से बैठ जाता है, शांत हो जाता है, क्योंकि उसको पता है कि असली जड़ी बूटी की क्लास यही है। यानी अगर आप मैथ्स में स्लो चल रहे हो, अगर आपको लग रहा है कि सर और बेसिक से चीजों को समझने की जरूरत है, ठीक है, जैसे बोलते हैं ना कि एकदम हाथ पकड़ के सिखाने वाली कला, तो वो अपने सर के पास है। बहुत सारे बच्चे अपने जानते भी होंगे राजीव सर के बारे में, ठीक है। चलिए, तो सर हमारी पूरी की पूरी इस वानर सेना की तरफ से आपको नमस्कार है और बहुत बहुत धन्यवाद कि आप जैसे लोगों का मार्गदर्शन मिलता रहता है। चलिए आइए बाबू आगे चलते हैं, इस पे बात करते हैं। और चलिए भैया, तो सर ग्यारह और बीस, ग्यारह और बीस, ठीक है, ग्यारह और बीस, और ये क्या है, पच्चीस और तैंतीस, पच्चीस और तैंतीस, पांच तीन आठ तो दिख रहा है। तो अगर हमारे पास देखें तो 20 और 11 का अंतर अगर हम निकालेंगे तो 9 आएगा, यानी हमें 9 से जाना पड़ेगा 341 पे, और या तो अगर हम प्लस कर दें तो हमारे पास 31 आ जाएगा और 31 हमें जाना पड़ेगा 341 के पास। ठीक, मैं देख पा रहा हूं कि अगर मैं 31 में 11 का गुणा कर देता हूं तो ग्यारह एक कम ग्यारह, ग्यारह तीन तैंतीस और एक चौंतीस हो जाता है। यानी कि एक बात तो कंफर्म हो गई बाबू कि जोड़ना ही पड़ेगा। यानी हम क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, हम पहले और दूसरे को जोड़ दें, पहले और दूसरे को जोड़ दें, पहले और दूसरे को जोड़ने के बाद ग्यारह का मल्टीप्लाई कर दें तो हमें क्या मिल जाएगा, तीसरा वाला नंबर मिल जाता है। हमें पहला और दूसरा जोड़ दें और ग्यारह का अगर हम गुना कर दें तो हमें तीसरा वाला नंबर मिलता हुआ दिख रहा है। और अगर इस पैटर्न को हम आगे यूज करें तो क्या-क्या किया जा सकता है, कहां-कहां से। चलिए बीस माइन बीस और पच्चीस कितना हो जाएगा सर, यहां से पैंतालीस, तो हमें पैंतालीस का ग्यारह गुना निकालना है। बारह और बत्तीस कितना हो जाएगा, तो बत्तीस और दो चौंतीस और दस चौवालीस, चौवालीस का ग्यारह गुना निकालना है। उनतीस और दो इकतीस और दस इकतालीस का ग्यारह गुना निकालना है, और सत्रह चार इक्कीस और दस इकतीस का आपको निकालना है ग्यारह गुना। ठीक, अगर ग्यारह गुना आप नहीं निकाल सकते हैं तो मैं आपको बताता हूं जल्दी से गुणा करने की टेक्निक। हालांकि आपको मैथ्स वाले सर लोग दिन भर ये सिखाते रहते हैं, ठीक है, तो मेरी कोई देखो भाई मजाल है नहीं उन लोगों के सामने, लेकिन फिर भी मैं अपनी कोशिश करूंगा, <clears throat> ठीक है, मैं अपनी ओर से कोशिश करूंगा कि आपको सिखा सकूं। देखिए ध्यान से, अगर ग्यारह और ग्यारह में गुना करने को आए तो बहुत सारे बच्चे कमेंट में देखेंगे और जानते भी होंगे वो लोग। एक काम करिए, ग्यारह का गुना करने की बजाय आप पैंतालीस का दस गुना कर लीजिए, जो मुंह जबानी कर सकते हैं चार सौ पचास, और उसमें फिर पैंतालीस का एक गुना कर लीजिए, आ जाएगा कितना, पैंतालीस। ठीक, तो कितना हो जाएगा वो देख सकते हैं आप।
ठीक है, ये देख सकते हैं। अगर आप देखो 44 तो 44 का 10 गुना कर लो 410, 440, और 440 में 44 से कम 44 जोड़ दो, 4 4 4 8 और 4, चार सौ चौरासी। ठीक है, तो कभी भी अगर इस तरीके की बात आए बाबू तो आप ऐसे कर सकते हो, परेशान होने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट ऐसे कर सकते हो, समय बच जाएगा। ठीक है, और अगर आपके पास समय बचता है, हाँ भैया बी बिल्कुल सही जवाब है, B is the correct answer, B is the correct answer, B बिल्कुल सही जवाब है आप लोगों का, बिल्कुल सही जवाब है बी आप लोगों का। ठीक है भैया, चलिए आगे चलते हैं। सेट वाली एनालॉगी है भैया, सेट वाली एनालॉगी है, सेट वाली एनालॉगी है। 500 में, 500 में, 500 में, बताइए इसका आंसर। 6 है और 9 है, 9 6 15, 15 9 135। <laughs> ये तो कुछ मजाक हो गया तुम लोगों के साथ ना। 6 और 9 15, 15 9 कितना होता है, 135 होता है सर। बच्चे बच्चे को पता है, 15 का टेबल तो बचपन से याद है। 16 और 3 19 और 10 29, ठीक है, यानी 13 और प्लस 16 कर दूं तो 29 आएगा, और 29 का 9 गुना कितना हो जाएगा, 29 का 9 गुना कितना हो जाएगा, तो 30 का 9 गुना निकाल लो, 30 का 9 गुना, 29 का 9 गुना निकालने के बजाय 30 का 9 गुना निकाल लो। ठीक है, 30 का 9 गुना यानी 9 को 30 बार लिखो, तो आप 9 को 30 बार लिखोगे तो 270 आएगा, लेकिन मुझे 29 बार ही चाहिए था, यानी 270 में से 9 निकाल लो, 261 आ जाएगा। यानी एकदम करेक्ट बात है। मल्टीप्लाई करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, आप उनमें से बहुत सारे तरीकों में से कोई भी तरीका एक अपना लो ताकि आपका हाथ तंग न होने पाए। ठीक है बाबू, चलिए सर आप मैकेनिकल इंजीनियर हो या इलेक्ट्रिकल? बाबू हम तो मैकेनिकल इंजीनियर हैं, हमारी बातों से आपको नहीं समझ में आता। चलिए आप देखिए सर, हम लोग क्या कर सकते हैं, 19 और 9, 19 और 9 कितना हो जाएगा सर, 28। 28 का 9 गुना करना है, 28 का क्या करना है, 9 गुना करना है। ठीक है, चलो 13 और 9 कितना हो जाएगा बाबू, 22, 22 का 9 गुना करना है। 17 और 7 कितना हो जाएगा, 24, 24 का कितना करना, 9 गुना करना है। 16 एक 17 और 10 27, ठीक है, 27 का 9 गुना करना है। अब 9 सात तिरसठ इकाई पे 3 आना चाहिए, 9 चौके 36 इकाई पे 6 आना चाहिए, 9 दूनी 18 इकाई पे 8 आना चाहिए, ठीक है, इकाई पे 8 आना चाहिए, ठीक है, और 9 आठ बहत्तर इकाई पे 2 आना चाहिए। सर सी आंसर है, क्या इसका भी सी आंसर है? क्या इसका भी सी फॉर क्लाइमैक्स आंसर आ रहा है? आप सभी बच्चे लोग एक बार जरूर बताइएगा, प्लीज जरूर बताइएगा बाबू, बताओ बाबू जल्दी से। क्या बात है, सभी लोगों का आंसर आ रहा है सी, ठीक है, सभी लोगों का आंसर आ रहा है सी, ठीक है। चुरा लो, चुरा लो 500 में, 500 में, हाँ, चुराने के बाद हाथ ना आना, फरवरी बना देंगे 500 में।
चलिए सर ये देखिए पंद्रह और ग्यारह, पंद्रह और ग्यारह का अंतर कितने का बॉस, कितने का बॉस, कितने का बॉस? नहीं सर पंद्रह ग्यारह का अंतर ना निकालो, पंद्रह और एक सोलह और दस छब्बीस कर लो, छब्बीस का तीन गुना बताना जरा, तीन छब्बीस का पच्चीस तीन पचहत्तर होता है, पचहत्तर और तीन अठहत्तर हो जाएगा, और बारह और अठारह जोड़ो जरा तीस, तीस का तीन गुना कितना हो जाएगा नब्बे। अंकित भैया कंफर्म हो गया, पहला प्लस तीसरा, पहला प्लस तीसरा और इसी का तीन गुना कर दीजिए, आपको मिल जाएगा दूसरा। ठीक, चलो बाबू शुरू हो जाओ। सत्रह और बारह कितना हो जाएगा उनतीस, उनतीस का तीन गुना, उनतीस का तीन गुना, उनतीस का तीन गुना निकालिए जल्दी से। ठीक, चलिए तीन नवा सत्ताईस आना चाहिए, गलत है ये। उन्नीस और एक बीस और दस तीस, तीस का तीन गुना नब्बे होता है। सत्रह और दस सत्ताईस, सत्ताईस का दो गुना चौवन होता है। उन्नीस और तेरह, उन्नीस और तीन कितना बाईस और दस बत्तीस, बत्तीस का तीन गुना, बत्तीस का तीन गुना कर देंगे, तीन दूनी छह और तीन तीन नौ, छियानवे आ जाएगा। तो डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का आंसर बना होगा। आप सभी लोगों का उम्मीद है कि डी ही ऑप्शन आया होगा, आप सभी लोगों का उम्मीद है कि डी ऑप्शन ही आया होगा, डी ऑप्शन ही आया होगा। बिल्कुल सही जवाब है, आप सभी लोगों का आंसर एकदम सही आ रहा है। और ये हुई ना बात, ये हुई ना बात। मैथ की क्लास चल तो रही है बाबू, डेली चलती है मैथ की क्लास, आशीष सर डेली क्लास लेकर के आते हैं। ठीक है, बताओ बाबू। चलिए आगे बढ़े, आइए आगे बात करते हैं। आइए, इतने सारे लोग लाइव में आज आए हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का। चलिए पंद्रह और बारह, सर पंद्रह और बारह कितना होता है सत्ताईस, और तेईस और एक चौबीस, चौबीस और तीन कितना हो जाएगा चौवन हो जाएगा। तो क्या हम सत्ताईस का दो सौ सोलह का कोई हिसाब किताब कर सकते हैं? चलिए चेक करते हैं, चेक करते हैं, चेक करते हैं, चेक करते हैं। सत्ताईस और दो सौ सोलह, क्या हम सत्ताईस का दो सौ सोलह बना सकते हैं? तो सर सात के पहाड़े में छह आता तो है एक बार, कब आता है सर? सात के पहाड़े में सात एक कम सात, सात दूनी चौदह, सात तिया इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पांच पैंतीस, सात छह बयालीस, सात सात उनचास और सात वाटे छप्पन। सर केवल आठ ही एक ऐसा नंबर है जिसमें मैं अगर सात का गुणा करूंगा तो इकाई पे छह मिलेगा, लेकिन आठ सात छप्पन करूंगा तो हमें कैरी मिलेगा पांच का, और आठ दूनी सोलह और पांच इक्कीस हो जाएगा। ठीक, अगर मैं देखूं तेईस और एक चौबीस और तीन चौवन, दूसरे वाले में तो चौवन से मुझे क्या बनाना है, मुझे चौवन को बनाना है चार सौ बत्तीस। क्या मैं चौवन में अगर आठ से गुना करूंगा तो आठ चौक चार सौ बत्तीस ना, आठ चौक के बत्तीस हासिल लगा तीन, आठ पांच चालीस और तीन तैंतालीस, यानी कंफर्म हो गया भैया। आप दूसरा और तीसरा जोड़ करके आठ गुना निकाल लीजिए, दूसरे और तीसरे का आठ गुना निकाल दीजिए तो आपको पहला वाला नंबर मिल जाएगा। यानी जो भी नंबर आप आइएगा लेकर के उसमें आठ गुना करना है, यानी आठ का आपको मल्टीप्लाई करना है। तो अगर चौदह और एक पंद्रह दस पच्चीस, पच्चीस का आठ गुना होता है दो सौ, ठीक, चौबीस और आठ बत्तीस और दस बयालीस, बयालीस बयालीस, बयालीस का आठ गुना करना है तो आठ दूनी सोलह, छह आना चाहिए था अंकित भैया, यहाँ पे गलत हो जाएगा बाबू। बत्तीस और छह अड़तीस और दस अड़तालीस, अड़तालीस का आठ गुना करना है, इकाई पे चार आना चाहिए, बिल्कुल सही जा रहा है। चौबीस और चार अट्ठाईस, अट्ठाईस और दस अड़तीस, ठीक है। अब देखो चौबीस और चार अट्ठाईस और दस अड़तीस। अब अड़तीस का आठ गुना और यहाँ अड़तालीस का आठ गुना, ठीक है। चलो आठ अट्ठाईस चौसठ हासिल लगा छह, आठ तीन चौबीस और छह तीस। और यहाँ देखो आठ अट्ठाईस चौसठ, चार हासिल लगा छह, आठ चौके बत्तीस और छह अड़तीस, तीन सौ चौरासी। तो सर ये चार सौ चौरासी लिखा है इसीलिए गलत हो जाएगा और तीन सौ चार वाला अपने क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। ये दो ऐसे थे जिनके यूनिट प्लेस पे हम लोगों को सही सही डिजिट्स मिल रही थी, ठीक है। सबका सही है, 304 304 304 बिल्कुल करेक्ट आंसर है, 304 इज द करेक्ट आंसर, शाबाश। क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर 15 बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 15 सर यहां पे देखिए <clears throat> भैया ये देखो 20, 20 में से 9 जाएगा, 20 में से 10 जाएगा, 10 और 10 का, 10 का 9 गुना 90, ये तो सर पंजीरी है। 25 माइनस कर दो 10, कितना आएगा 15, 15 का 9 गुना कितना 135, सही है। यानी हम लोग पहले में से तीसरे को घटा करके 9 गुना कर दे रहे हैं तो हमें मिल जा रहा है दूसरा वाला। चलो बाबू सीधा शुरू करते हैं, सीधा शुरू करते हैं। 22 में से 7 जाएगा कितना बचेगा 15, 15 का 9 गुना 150 नहीं होता है। 19 और 15, 19 और 15 में से कितना जाएगा सर, 19 में से 15 जाएगा तो बचेगा 4 और 4 का 9 गुना नहीं होता। लेकिन 18, 18 में से 10 जाएगा 8, 8 का 9 गुना कितना होता है 72 होता है। तो इस क्वेश्चन को तो देखते ही आप लोगों ने सी आंसर ठोक दिया होगा, ठीक है बाबू। बताओ भैया क्या ये सही है? बिल्कुल सही जवाब है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 16, क्वेश्चन नंबर 16, क्वेश्चन नंबर 16 बताइए। क्वेश्चन नंबर 16 सर 20 और 30 50 का 9 गुना, 20 प्लस 30 50 और 50 का 9 गुना कितना होता है 450, तीन दो पांच, पांच नवा पैंतालीस, जीरो लगा के, 25 और 5 30, 25 और 5 30 और 30 60, 60 का 9 गुना कितना होता है तो छह नवा चौवन, जीरो लगा के इतना, ठीक। यानी सर पहले और दूसरे को जोड़िए और 9 गुना कर लीजिए। 18 और 7 कितना होगा 25, 25 का 9 गुना 225, 18 और 7 25 और 25 का 9 गुना कितना होगा 225। तो ये तो पहला ही आंसर हो जाएगा बाबू, क्यों भैया सही आंसर है, सभी लोगों का पहला आंसर आ रहा है। अगर अच्छा लग रहा होगा क्लास तो जरूर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए 30 क्वेश्चन ले आया था लेकिन समझाने के लिए स्पीड डाउन कर दिया, आगे चलते हैं। अब स्पीड पकड़ा गया है तो इसको कर लेते हैं, अगले 15 मिनट में देखते हैं कितना होता है। चलिए तो बाबू शुरू करते हैं। 17 और 40, 40 में से 17 जाएगा कितना बचेगा? अगर 40 में से 17 हम घटा देते हैं तो 10 में से 7 गया 3 और 3 में से 1 गया 2। क्या 23 से हम लोग 136 जा सकते हैं? 90 में से हम लोग 11 घटा दें, 90 में से अगर 11 घटा देते हैं तो कितना मिलता है? 10 में से 1 गया 9 और 8 में से 1 गया 7। क्या यहां से जा सकते हैं?
ऐसा तो नहीं हो सकता, लेकिन हम लोग एक काम कर सकते हैं। क्या क्या सभी लोग इस बात से सहमत हैं? लेकिन उसके लिए सत्रह का पहाड़ा याद होना चाहिए, और बचपन सबको अपना याद है। सत्रह के पहाड़े में क्या स्थिति होती थी पूरी दुनिया जानती है, है ना। पूरी दुनिया को पता है कि बेटवा हमारा जो है चौदह और सत्रह के पहाड़े में कैसे मर मर के यमराज से मुक्ति पाने के लिए प्रार्थना किया हुआ है। हम लोग जानते हैं कि सत्रह का, हम लोग जानते हैं कि सत्रह का आठ गुना हो जाएगा एक सौ छत्तीस, ठीक। तो हम लोग ऐसे नहीं लिखेंगे, देखो पैटर्न बनाना है तो आपको पैटर्न बना के मैं दिखा रहा हूं। देखो भैया ध्यान देखो सर, 136 में 17 से भाग दीजिए, जो भी आएगा उसी का आठ गुना है 40, सॉरी उसी का पांच गुना है 40, उसी का पांच गुना है क्या 40। चेक करिए सर, सत्रह आठ एक सौ छत्तीस और आठ पांच चालीस। सर एक सौ अंठानवे में ग्यारह से भाग दीजिए, कितनी बार जाएगा ये, कितनी बार जाएगा सर? 18 बार। 18 का पांच गुना कितना होता है सर? 90 होता है। यानी दूसरे वाले नंबर में पहले वाले नंबर से भाग दे दीजिए और जो भी आएगा उसी का पांच गुना निकाल दीजिए तो आपको मिल जाएगा तीसरा वाला नंबर। ठीक, चलिए शुरू करते हैं सर। चौबीस चौक के छियानवे, छियानवे में चौबीस से भाग देना है, चौबीस का चार गुना होता है और चार का पांच में गुना करने पे बीस आएगा। बारह से भाग दीजिए, बारह से भाग देंगे तो बारह एक करने बारह एक सौ आठ और बारह नवा, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा बारह कम बारह <clears throat> एक सौ आठ, बारह नवा एक सौ आठ और उन्नीस का पांच गुना पंचानवे होता है बाबू, ये गलत हो जाएगा। नौ से इसमें देखो पंद्रह, पंद्रह और पांच गुना करोगे तो सत, ठीक है, पंद्रह पांच पिछहत्तर होता है। बारह का एक सौ आठ में भाग दोगे तो नौ आएगा, नौ पांच पैंतालीस, डी ऑप्शन सही है। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। क्या सभी लोगों ने पकड़ लिया इसको? आहा क्या बात है, क्या बात है, आहा गुलाबी सी हवा। चलो क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, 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 क्वेश्चन नंबर अट्ठारह। सर बहुत बड़ा गैप दिख नहीं रहा है तो माइनस और प्लस से ही काम चलाना पड़ेगा। बहुत बड़ा तो गैप दिख नहीं रहा है तो माइनस और प्लस से ही काम चलाना पड़ेगा। तो सर अगर हम देखें यहाँ पे तो इकतीस से सत्रह जाने के लिए प्लस का सोलह करना है, यहाँ भी प्लस का सोलह करना है। सोलह से पैंतीस जाने के लिए माइनस का बारह करना पड़ेगा, तो यहाँ पर भी माइनस का बारह ही करना पड़ेगा। इसका मतलब यह है कि पहले दोनों में सोलह को जोड़ना है फिर बारह घटाना है। बत्तीस में सोलह जोड़ूंगा तो मुझे कितना मिलेगा, उनतालीस तो किसी जन्म में नहीं मिलेगा। इक्कीस में सोलह जोड़ के भी छत्तीस नहीं मिलेगा। तेरह में सोलह जोड़ूंगा तो उनतीस मिलेगा और उनतीस में से बारह घटा दूंगा तो सत्रह मिल जाएगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, हाँ जी, पकड़ के रख लो, जाने ना देना, ठीक है। हाँ, और वीडियो पे लाइक वाले बटन दबा देना, इतने सारे लोग आज आए हुए हो, दिल एकदम गार्डन गार्डन कर दियो। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, क्वेश्चन नंबर उन्नीस।
क्वेश्चन नंबर 19, सर ये तो बड़ा आसान हो जाएगा भाई, कैसे आसान हो जाएगा सर? देखो आठ और प्लस तीन कितना हो जाएगा, आठ तीन ग्यारह, और ग्यारह का चार गुना कितना होता है सर, चौवालीस होता है। ठीक सर, बारह और तीन कितना हो जाएगा, पंद्रह, पंद्रह का चार गुना कितना होता है, साठ होता है। इसी तरीके से आठ और दो, आठ और दो, पहले और तीसरे को जोड़ना है बाबू, पहले और तीसरा को जोड़ना है, जोड़ने के बाद उनके सम का चार गुना करके हमें दूसरा मिलेगा। तो आठ दो दस का चार गुना चालीस होता है, तेईस पांच अट्ठाईस, अट्ठाईस का जो चार गुना होता है वो छप्पन का दो गुना होता है, बारह और पांच सत्रह, सत्रह का चार गुना अड़सठ होता है। ठीक है, बारह पांच सत्रह, सत्रह का जो चार गुना होगा वो कितना होगा, अड़सठ हो जाएगा, सत्रह चौके अड़सठ हो जाएगा, कितना हो जाएगा, सत्रह चौके अड़सठ हो जाएगा। क्या सभी लोगों का आंसर आ रहा है बाबू? क्या सभी लोगों का आंसर आ रहा है? ठीक है, क्या ये सभी लोगों का आंसर सही है? मजा आ रहा है, बढ़िया लग रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, इसके बाद अभी कुछ क्वेश्चंस करा के कुछ क्वेश्चंस आपको होमवर्क में दूंगा जो आप सॉल्व करेंगे। ठीक है, चलिए ये देखिए सर चौदह है और नौ है, अगर मैं चौदह में नौ जोड़ देता हूं तो ये बन जाएगा तेईस। क्या तेईस से हम लोग आठ जा सकते हैं? ठीक है, लेकिन अगर चौदह में से नौ घटा दिया जाए तो कितना मिलेगा, पांच। नहीं, अगर हम थ्री सेवेंटी एट में अगर हम चौदह से डिवाइड करें तो कितना मिलेगा, तो चौदह दूनी अट्ठाईस, ठीक है अट्ठाईस, तो अट्ठाईस और नौ और आठ, चौदह दूनी अट्ठाईस और चौदह साते अंठानवे। सही है भैया। देखो बाबू ये देखो जितना भी आएगा, जितना भी वैल्यू ये आ रहा है, ठीक है, ध्यान से मेरी बात को सुनिए ए भैया, सारे लोग सुन लीजिए, सारे लोग सुन लीजिए, ध्यान से सुन लीजिए। चौदह और नौ का गुना कर लीजिए, ठीक, चौदह नवा कितना होता है, चौदह नवा कितना होता है सर, एक सौ छब्बीस, और एक सौ छब्बीस से एक सौ छब्बीस का तीन गुना कर दीजिए, कितना मिल जाएगा, तीन सौ अठहत्तर मिल जाएगा। कितना, तीन सौ अठहत्तर। अब आप कहोगे सर आप कैसे पता किए, आपके सामने ही हमने डिवाइड किया, डिवाइड करके वैल्यू निकाली, वैल्यू निकल गई तो पैटर्न समझा रहा हूं कि इस पैटर्न से कर सकते थे। ठीक है, आगे अट्ठारह का आठ गुना निकाल लीजिए, कितना होता है, एक सौ चौवालीस होता है, और एक सौ चौवालीस का तीन गुना कितना हो जाएगा, तो चार सौ बत्तीस, यानी पहले और दूसरे तीसरे का मल्टीप्लाई, पंद्रह नवा एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस का तीन गुना चार सौ पांच आना चाहिए, पंद्रह साते एक सौ पांच, एक सौ पांच का तीन गुना तीन सौ पांच आना चाहिए, पांच आठे चालीस, चालीस का तीन गुना एक सौ पच्चीस आना चाहिए, ग्यारह आठे अट्ठासी, अट्ठासी का तीन गुना दो सौ पैंसठ आना चाहिए। चलिए चेक करते हैं सर, तीन पांच पंद्रह, हासिल लगा एक, तेरह तिया उनतालीस और एक चालीस, सर पहला आंसर है, ए ऑप्शन हो जाएगा इसका। प्रिंस कह रहे हैं सर आज मैंने आज एडमिशन कराया तो मुझे 50 क्वेश्चन का सेट चाहिए। अच्छा आज एडमिशन करा दिए, ठीक है भैया, आपको हम अलग से 50 क्वेश्चन की सीट देंगे, ये पक्का वादा है। अगर हम भूल भी गए तो हमसे बोलना मत छोड़िएगा, ठीक है, हमको याद दिलाते रहिएगा, बिल्कुल दिलाते रहिएगा। चलिए बाबू आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 देखिए जरा। अब बताइए यहाँ पे क्या कर सकते हैं इस क्वेश्चन में, बताइए क्या कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 क्या क्या किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 21, अब ये जो क्वेश्चन नंबर 21 है कल के मॉक टेस्ट में भी आया हुआ है। ये जो क्वेश्चन नंबर 21 है ये कल मॉक टेस्ट में भी आया हुआ था, अगर आपको याद हो मैंने कराया था। अब यही है कि कल ही कराया था, कहीं ऐसा तो ना हो कि आप परेशान हो जाइए। बंगाल की खाड़ी से, अरे भैया इतने दूर, तो बहुत बहुत भैया प्यार आपको, बहुत सारा आशीर्वाद आपको, ठीक है। चलिए क्या क्या किया गया था सर, क्या क्या किया गया था बताइए सर। अगर हम बयासी और पैंतीस को जोड़ देते हैं तो कितना मिल जाएगा, पांच और दो सात, आठ और तीन ग्यारह। और इसी का अगर हम दो तिहाई ले लें, दो तिहाई बहुमत अगर इसका निकाल दें, दो तिहाई, तो कितना मिल जाता था, अठहत्तर मिल जाता था। यानी हमने पहले और दूसरे को जोड़ा है और उसी का दो तिहाई ले लिया है, पहले और दूसरे को जोड़ा है और उसी का टू थर्ड जो है वो हमें कौन मिल जा रहा है, थर्ड, ठीक है। यही काम करना था, कल मॉक टेस्ट में ये क्वेश्चन आपको मैंने दिया था, ठीक है। अब तो यकीन हुआ कि सीजीएल का और एसएससी का और जो सेंट्रल लेवल के एग्जाम्स हैं उनके आप अपडेटेड कंटेंट कर रहे हो मेरे साथ लाइव में, ठीक है। और ये डेली आपको मिलेगा, ये आपको डेली ही मिलेगा, ठीक है। आइए चेक करते हैं कैसे होगा। सर आप क्या करिए, 21 और 27, तो 27 और 1 28 और 20 48, 48 का दो तिहाई निकाल लीजिए, 33 और 7 40 और 20 60 का दो तिहाई निकाल लीजिए। तो मुझे लग रहा है कि 60 का ये दो तिहाई हो जाएगा, ये 20 होगा, 20 का दो गुना कितना, 40 हो जाएगा। बी ऑप्शन इसका सही है। कल मॉक टेस्ट में भी इसका सॉल्यूशन हमने आपको करा दिया था, ठीक है भैया। चलिए अब देखिए ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन कल ये भी मॉक टेस्ट में आपने किया था, कल ये भी आपने मॉक टेस्ट में किया था। कैसे किया था सर, तीन नवा सत्ताईस, सत्ताईस और प्लस तीन करने पे तीस मिल रहा है सर। इसी तरीके से दस तिया तीस और तीस में तीन जोड़ने पे तैंतीस मिल रहा है। इसी तरीके से आपने किसी को कर लिया कैसे, नौ सात तिरसठ, तिरसठ का तीन गुना सर एक सौ के पार जाएगा, आठ आठ अठाई चौसठ, चौसठ का तीन गुना सर एक सौ अस्सी के पार जाएगा, ठीक है। सॉरी तीन गुना नहीं प्लस करना था, तो नौ सात तिरसठ, बाबू देखो ध्यान से, नौ सात तिरसठ, नौ सात तिरसठ प्लस तीन करूंगा तो अंठानवे नहीं आएगा, आठ अठाई चौसठ प्लस तीन करूंगा तो सड़सठ आएगा, बारह तिया छत्तीस प्लस तीन करूंगा तो उनतालीस आएगा, यही सही है। इन दोनों में मल्टीप्लाई करना था, इन दोनों का मल्टीप्लाई प्लस तीन करना था, इन दोनों का मल्टीप्लाई प्लस तीन करना था, इन दोनों का मल्टीप्लाई प्लस तीन करना था, ठीक है। चलिए कल से डाइस का कॉन्सेप्ट क्लास स्टार्ट हो जाएगा, पूरा एक एक चीज क्यों कहां कैसे, ठीक है। आइएगा, पढ़िएगा, देखिएगा, बहुत सारी ऐसी चीजें बताऊंगा जिसको आप सुनोगे तो कई बार सेल्फ डाउट में जाओगे, कई बार गुस्सा होगे भी कि ये क्या पढ़ा रहे हो आप, लेकिन फिर जब उसको चेक करोगे एग्जाम में और बाकी लोगों से जब डिस्कशन करोगे तो पता चलेगा कि एक्चुअल में वास्तविक जो थियरी है, जो वास्तविक कॉन्सेप्ट्स हैं, वो यही हैं जो बताए जा रहे हैं आपसे।
सिर्फ आंसर गिविंग सेशंस नहीं होंगे, आपको अपने लॉजिकल सेंस को भी डेवलप करना पड़ेगा। जिस तरीके से आज के टाइम पे इतना तगड़ा कंपटीशन हो रहा है, जहां वैकेंसीज कम होती चली जा रही हैं, ठीक है, और नंबर ऑफ एस्पायरेंट्स बढ़ते चले जा रहे हैं लगातार। अभी एक लॉट फिर से देखो इंटर करके आने वाला है, ठीक है, अभी पिछले साल की वैकेंसी क्लियर ही नहीं हुई है, एक अभी और आपके जो है लॉट आ गए, यानी कि अभी अगर पिछले साल 10 लाख लड़के आए होंगे तो इस बार भी 10 लाख लड़के आ गए। उन 10 लाख लड़कों का सिलेक्शन नहीं हुआ, लेकिन फिर से 10 लाख आ गए, यानी अगली बार परीक्षा में 20 लाख की भीड़ जाने वाली है, फिर फ्रेश भीड़ जाने वाली है। तो यही मैं समझा रहा हूँ कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपका मेरे साथ जुड़े रहना, ठीक है बाबू। आगे चलते हैं, बात करते हैं, ठीक है। क्या बात करनी है भैया, अब बताओ क्या बात कर सकते हैं। सर 12 है और 8 है, 12 और 8 का क्या का तरीका हमने बताया था कि सर 12 का स्क्वायर होता है 144, 12 का स्क्वायर होता है 144, 144 में से अगर हम 8 के आधे का क्यूब घटा देते हैं तो हमें मिल जाता 80। यही सिखाया था, यही बताया था। इसमें कैसे मालूम चला था, क्योंकि हमें 12 का स्क्वायर 144 रफ आइडिया है और 8 का स्क्वायर 64 का रफ आइडिया है, ठीक। तो हम अगर देखें तो 8 का स्क्वायर 64 घटा तो दें, लेकिन हमें सर आगे वाली वैल्यू यानी कि 10 का स्क्वायर 100 घटाने की हमें जो है इजाजत नहीं थी। अगर 100 घटाने की इजाजत नहीं थी तो हमें दूसरे तरीके से सोचना पड़ा, इसीलिए हमने 16 का स्क्वायर 256 में से 10 का आधा यानी 5, 5 का क्यूब घटा दिया है और 5 का क्यूब घटाया है तो 131 मिला है। तो इस तरीके से अगर हम आगे बात करेंगे तो किसमें से क्या घटाना है यही आपको चेक करना है। 14 का स्क्वायर, 14 का स्क्वायर देखोगे बाबू तो 100 कितना आता है, 96, ठीक है। 14 का स्क्वायर कितना, एक सौ छियानवे, और एक सौ छियानवे में से 12 का छोटा वाला कितना, 12 का आधा करेंगे 6, 6 का क्यूब करेंगे तो 216 आएगा। सर ये तो आंसर नहीं बनेगा। तेरह, तेरह का चलिए तेरह का कितना हो जाएगा, एक सौ उनहत्तर हो जाएगा। तो एक सौ उनहत्तर में से 4 का आधा 2 और 2 का क्यूब निकाल दीजिए 8, तो कितना आएगा सर, 161 आएगा। ये भी फंसा। 9 है, 9 का स्क्वायर इक्यासी और 6 का आधा, इस 6 का आधा लेना है, 6 का आधा लेंगे तो 3 और 3 का जो आप स्क्वायर करेंगे, 3 का जब स्क्वायर करेंगे तो तीन का क्यूब करेंगे तो 27 आ जाएगा और इक्यासी में से 27 जाएगा तो कितना बचेगा हम लोगों के पास, 54 बचेगा। ठीक है, क्लियर है यहां तक? ये भी कल आया हुआ था, बिल्कुल कल वाले से ही है। मुझे समझ में नहीं आ रहा सर कैसे हो रहा है दोनों के साथ। सर एक घंटा कैसे बीत जाता है पता नहीं चलता, thank you. अच्छा चलिए चलिए चलिए, इस पे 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 वरना गड़बड़ा जाएगा। Question number twenty four, already Ajay sir बैठे हुए हैं, नजरें जमाए हुए, जल्दी करो सर। ये क्या है, जल्दी बताओ इसका आंसर क्या है, जल्दी बता दो कमेंट में, जल्दी करो, जल्दी जल्दी इसका आंसर बताओ क्या है सर। चार प्लस दो छह और छह प्लस दो आठ, ठीक, यानी कि डिफरेंस क्या है सर, डिफरेंस सेम है। डिफरेंस क्या है, सेम है। अगर डिफरेंस सेम है तो आठ चार बारह और बारह और चार सोलह, यही क्या बन जाएगा अपने क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। डिफरेंस सेम है। यहां भी देखो छह दो आठ, आठ और दो दस, यानी अंतर सेम है। एक नंबर से दूसरे, दूसरे से तीसरे जाने पे अंतर क्या आ रहा है, सेम आ रहा है। तो आठ से बारह गए हैं चार का अंतर, बारह से सोलह गए हैं तो चार का अंतर मिल रहा है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन, पच्चीस नंबर क्वेश्चन क्या है सर, पच्चीस नंबर क्वेश्चन क्या है, चलो जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी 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 जल्दी।
जल्दी बताओ, जल्दी बताओ सर। देखिए ट्वेंटी अपॉन फोर करिए, क्या मिलेगा? पांच, और पांच का तीन गुना कर दूंगा तो पंद्रह मिल जाएगा, ये तो पूरी दुनिया को पता है। तीस का बटे तीन कर लो, तीस का बटे तीन करोगे दस मिलेगा, और दस का अगर तुम तीन गुना कर दिए तो तीस मिल जाएगा। यानी हमने दूसरे वाले नंबर में तीसरे वाले नंबर से भाग दिया है और तीन गुना कर दिया तो मुझे पहला वाला नंबर मिल गया। यही इस क्वेश्चन का लॉजिक है। चलो जल्दी से आ जाओ बाबू। सर 120 19 से कटेगा ही नहीं, कटेगा ही नहीं, ठीक है। ये देखो एक सौ सत्तासी, चार के पहाड़े में सात आता ही नहीं है, ठीक। एक सौ नब्बे पंद्रह से कटेगा ही नहीं, बचाइए बचाइए तो क्या किया आपने, चार सौ में आपने बीस से भाग दे दिया, कितना आ गया बीस, और बीस का तीन गुना निकाल दिया तो कितना आ गया साठ। पहला वाला क्वेश्चन क्या हो गया, सही हो गया, ए ऑप्शन यहां से सही है। तो आज के सेशन में दोस्तों बस इतना सा। आगे के पांच क्वेश्चन आपको मैं दे रहा हूं जो होमवर्क रहेंगे, इस वीडियो के नीचे कमेंट करके आप लोग जरूर बताइएगा कि क्लासेस कैसी लग रही हैं और क्या-क्या आपकी डिमांड्स हैं, ठीक है, जरूर कमेंट करके बताइएगा। आज के सेशन को यहाँ पे हम लोग होल्ड करते हैं और कल मुलाकात होगी डाइस के कॉन्सेप्ट क्लास नंबर वन से, तो जुड़ना मत भूलिएगा। ठीक शाम छह बजे आपकी अपनी रीजनिंग एक्सप्रेस लाइव हो चुकी होगी, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे साथ जुड़ने के लिए, और जरूर अपने वैल्यूएबल कमेंट्स और रिव्यूज इस वीडियो के नीचे कमेंट में बताइएगा, और पांच क्वेश्चन दे रहा हूं उनके आंसर्स भी वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर टाइप कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया, जय हिंद।